एंड now अब हम आ चुके हैं Mahi Silks एंड यहाँ पे हमारे साथ हैं शिशिर जालान सर। सर ये बताइए, फर्स्ट एडिशन जो था इस एग्जीबिशन का, उसमें आपने पार्टिसिपेट किया था और किया था तो सेकंड एग्जीबिशन जो है, सेकंड एडिशन जो है, उसमें आपको मतलब में कितना फ़र्क दिख रहा है, कितना इम्प्रूवमेंट हुआ बिजनेस में, क्या फ़ायदा हुआ आपको, उसका एक्सपीरियंस शेयर कीजिए सर.
ये मेरा सेकंड टाइम है। फर्स्ट टाइम भी हम लोग ने एग्जीबिशन में पार्ट लिया था और बहुत अच्छा रिस्पांस था। स्टॉल्स पिछली बार कम थे, इस बार लग रहा है कि काफ़ी विशाल रूप से वापस से ये आया है और बहुत अच्छा लग रहा है। रिस्पांस तो ठीक है, आज फर्स्ट डे है, अब तीसरे दिन तक पता लगेगा क्योंकि अभी धीरे धीरे लोग आ रहे हैं, कस्टमर्स नए नए आ रहे हैं और जनरली ये क्या है कि आफ्टरवर्ड्स पता लगता है because ये हमारी ब्रांडिंग है। अब हमारी ऑर्डर्स के ऊपर डिपेंड करता है क्योंकि यहाँ तो हम ऑर्डर्स लेते नहीं हैं, फैक्ट्री के ऊपर लोग आके ऑर्डर्स देते हैं। तो पिछले साल का रिस्पांस तो बहुत अच्छा था, अब इस साल वेट करते हैं कि इसका रिस्पांस कैसा रहेगा, पता बाद में चलेगा।
So sir, I guess SGCCI ने ये टाइप का एग्जीबिशन जो है वो लास्ट ईयर से शुरू किया है और ये एग्जीबिशन जो है इस इंडस्ट्री के लिए बहुत मायने रखता है। तो आप क्या सोचते हैं इसे और किस लेवल तक ले जाना चाहिए SGCCI को, उसके बारे में आपकी कोई, आपका कोई मशवरा, आपका कोई फीडबैक?
हाँ, इस बात में रात को भी मेरी दीपू भाई से बात हो रही थी कि इसको अपने को ग्लोबल लेवल पे लेके जाना चाहिए because जो कपड़ा बन रहा है, साड़ी वर्ल्ड वाइड चलती है और हम लोग खाली अभी Surat के मार्केट को केटर कर रहे हैं, इंडिया भर के कस्टमर्स भी नहीं आ पा रहे हैं because जो हम लोग केटर कर रहे हैं वो Surat टेक्सटाइल मार्केट को ही ज़्यादातर लोग सप्लाई कर रहे हैं। तो आ, मैंने दीपू भाई से यही बात की कि अपने इसको ग्लोबल लेवल पे लेकर जाना चाहिए कि अपने इसे एक्सपोर्ट्स भी करें और बाहर के ग्राहक भी अपने को मिले। अब वो वर्कआउट होगा कि कैसे क्या कर सकते हैं अपने।
डेफिनेटली सर, फीडबैक आपने दिया है तो Surat को इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे ले जाने की SGCCI की जो, जो उनका इरादा है वो तो डेफिनेटली वो साकारित होगा। मुझे ये जानना है कि ये एग्जीबिशन पूरा ऑर्गेनाइज किया SGCCI ने, उनका अप्रोच कैसा लगा, उनकी फैसिलिटेशन कैसा लगा, उनकी फैसिलिटीज़ आपको कैसी लगी, वो बताइए सर। उसमें आपका कोई फीडबैक या आपका एक्सपीरियंस वो शेयर कीजिए।
नहीं, उसमें तो सब कुछ बहुत अच्छा है और पिछले साल से लेवल इन्होंने बहुत अच्छा इंक्रीज़ किया है और आगे भी हम एक्सपेक्ट करते हैं कि इसी तरीके से और नए नए एग्जीबिशंस करते रहें। मतलब कोई कंप्लेन नहीं है, बहुत अच्छा है काम कर रहे हैं और मैं तो यही बोलूँगा कि और ऐसे अच्छा करते रहना चाहिए।
सर अगर आपके प्रोडक्ट्स की बात करें तो इस बार आपने क्या नए नया प्रोडक्ट जो है आपने लॉन्च किया है, कौन सी सोच आपने उसमें डाली है, वो बताइए सर।
सर, हर साल हम नए नए प्रोडक्ट्स इंट्रोड्यूस करते हैं। इस साल भी हमने तीन चार नए नए प्रोडक्ट्स इंट्रोड्यूस किए हैं जो आगे लगन में, शादियों में, दिवाली पे वो चीज़ें अप्रूव होंगी जो कस्टमर्स अभी से हमारा ले रहे हैं। और तैयारी चालू है, अब वो कस्टमर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कितना उसको सराह देते हैं, बट डेफिनेटली अच्छा ही होगा।
तो ये थे हमारे साथ Mahi Silks से शिशिर जालान, जिन्होंने बहुत ही अच्छा फीडबैक भी दिया, स्ट्रेट फॉरवर्ड सारी बातें कही और अपने दिल की बात जो है हमारे साथ शेयर की। फिर से मिलेंगे इसी तरह से उन्हीं के साथ, थर्ड एडिशन में भी हमारे साथ वो जुड़ेंगे और इससे बड़ा स्टॉल जो है वो उनका होगा, क्योंकि उनकी तरक्की जो है वो अगले साल इसी तरह से प्रदर्शित होगी। Thank you so much sir हमारे साथ जुड़ने के लिए। Thank you, thank you.